Hey guys, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. आज हम class 12 का Home_Science का जो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस है वो मैं आपके लिए लेके आई हूँ इस वीडियो में। तो इस वीडियो को प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखिएगा। और सबसे पहली बात, अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो इसे जाके ज्वाइन कर लीजिए। किस नाम से है? YONEEK CLASSES के नाम से है। और साथ ही साथ दूसरी बात, अगर आपने हमारे इंस्टाग्राम आईडी को ज्वाइन नहीं किया है अभी तक या आपने इसको चेक नहीं किया तो आप जाके चेक कर सकते हैं, ये भी हमारे YONEEK CLASSES के नाम से है। अब देखते हैं हम अपना केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन जो मैंने आपके लिए Home_Science के लिए बनाया है। तो जैसे जैसे मैं क्वेश्चंस कराऊंगी वैसे वैसे आपको आंसर देना है। फटाफट से स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारे पास आ गया है ये पैराग्राफ, यानी कि केस स्टडी बेस्ड में हमें क्या होता है, हमें पैराग्राफ दिया जाता है, वो हमें रीड करने के बाद फिर कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो हमसे पुट आउट किए जाते हैं और हमें उनके आंसर्स देने होते हैं। तो सबसे पहले इसे रीड कर लेते हैं। खाद्य पदार्थों को नष्ट होने से बचाने के लिए विभिन्न विधियों का प्रयोग इतिहास पूर्व काल से चला आ रहा है, फिर चाहे वह कटी हुई फसल हो या कटा हुआ पशु। आमतौर पर खाद्य संरक्षण के लिए जो विधियां अपनाई जाती हैं उनमें से प्रमुख विधियां थी धूप में सुखाना, नियंत्रित नमक लगाना, अचार बनाना, सेकना, भूनना, घूमन, चूल्हे में पकाना और मसालों का परिरक्षी के रूप में उपयोग करना। विकार्य जल्दी खराब होने वाले खाद्य पदार्थ वह खाद्य पदार्थ हैं जो एक या दो दिन में जल्दी खराब हो जाते हैं, जैसे दूध, मांस आदि। अब हमें इस केस स्टडी वाले पैराग्राफ से कुछ कुछ बातें पता चलती जा रही हैं, जैसे कि कुछ विधियां थी जो खाद्य संरक्षण के लिए हमें उपयोग में लाई जाती थी पुराने टाइम पे। वो क्या क्या थी, जैसे कि अचार बनाने में हम नमक लगाते थे और धूप में सुखाते थे और मसाले लगाते थे उनकी रक्षा करने के लिए ताकि वो आसानी से ख़राब ना हो। तो यहाँ पे विकार्य जो है, विकार्य आपने अपने फिफ्थ चैप्टर में पढ़ रखा है। विकार्य में क्या होता है मैंने आपको पढ़ाया था पार्ट नंबर 2 में, तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप जाके चेक कर लीजिए जल्दी से, उसे मैंने अपलोड कर दिया है। तो विकार्य में क्या होता है, विकार्य वो होते हैं, वो खाद्य पदार्थ होते हैं जो जल्दी से ख़राब हो जाते हैं। अब उसके कुछ एग्जाम्पल दिए हैं यहाँ पे, जैसे कि दूध, मांस। जो दूध है वो एक या दो दिन से ज़्यादा नहीं चल सकता, तीसरे दिन वो फट जाएगा अगर आप उसे उबालेंगे तो। ऐसे ही जो मांस यानी कि मीट होता है वो भी ज़्यादा दिनों तक नहीं चल सकता है। अब अर्धविकार्य के बारे में बताया है, जल्दी खराब होने वाले खाद्य पदार्थ एक से दो हफ्ते।
यहाँ पे जल्दी खराब होने वाले न खाद्य पदार्थ आएगा, क्योंकि जो अर्ध विकार्य होते हैं वो जल्दी से ख़राब नहीं होते, यानी कि जो विकार्य हैं वो तो जल्दी से ख़राब होते हैं, लेकिन अर्ध विकार्य यानी कि अर्ध को आप हाफ कर सकते हैं। हाफ विकार्य मतलब कि जो जल्दी से ख़राब नहीं होते हैं कंपेरेटिवली विकार्य के, ठीक है। तो यहाँ पे न आएगा बीच में, जल्दी ख़राब न होने वाले खाद्य पदार्थ जो एक दो हफ्ते तक ख़राब नहीं होते, यानी कि एक दो हफ्ते तक हम उनको यूज़ में ला सकते हैं। उसके कुछ एग्जाम्पल्स है जैसे कि फल, सब्जियां आदि। और फिर है अविकार्य। अविकार्य होती हैं जो ख़राब नहीं होते हैं पदार्थ, जो खाद्य पदार्थ ख़राब ही नहीं होते हैं, यानी कि जिसको हम एक साल तक खा सकते हैं उसको हम अविकार्य कहते हैं। जैसे कि हम गेहूँ, आटा जो पीसता है हमारा गेहूं का, हम गेहूं खाते हैं, उसकी रोटियां खाते हैं, तो क्या वो आटा जल्दी से ख़राब हो जाता है? नहीं। अगर आप उसको पूरा एक साल तक चलाएंगे तो वो बिल्कुल चल जाएगा। गेहूं, चावल, काफ़ी सारे अनाज जो होते हैं वो सभी किस में आ जाएंगे? अविकार्य में आ जाएंगे। फिर है संसाधित खाद्य पदार्थों द्वारा जीवाणुओं की वृद्धि कम की जाती है, साथ ही साथ खाना खराब होने से बचाया जा सकता है। अब इसमें बताया गया है कि जो संसाधित खाद्य पदार्थ है उनके द्वारा जीवाणु की वृद्धि जो है वो कम कर दी जाती है और इससे जो खाना है उसका बचाव होता है। अब उसके बाद कुछ क्वेश्चंस आपके सामने हैं, देख लीजिए। पहला प्रश्न है, पालक इसका उदाहरण है। तो पालक किसका उदाहरण है बताइए। तो जो हमारी पालक होती है, पालक इसका उदाहरण है। तो पालक जो होती है हमारी सब्जी, वो जल्दी खराब नहीं होती, यानी कि जल्दी से खराब नहीं होती है। इसका मतलब वो कौन से श्रेणी में आएगी? अर्धविकार्य वाली श्रेणी में आ जाएगी कि जो खाद्य पदार्थ जल्दी खराब नहीं होते हैं, ठीक है। तो जो खाद्य पदार्थ जल्दी खराब नहीं होते हैं उनको हम अर्धविकार्य बोलते हैं। तो यहाँ पे भी जल्दी खराब न होने वाले लगा लीजिएगा, इसमें थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है गलती से, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट है, यानी कि ग अर्धविकार्य। पालक जो है वो अर्धविकार्य है। ज़्यादातर जो सब्जियां होती हैं वो कौन सी जल्दी खराब नहीं होती, हरे हरे पत्तेदार सब्जियां, ठीक है। उसमें हरा प्याज आता है आपका। तो अगर पेपर में आपको एग्जाम में हरे प्याज देकर एग्जाम्पल देकर पूछ लिया जाता है तो आप क्या करेंगे, अर्धविकार्य को ही सही टिक करके आएंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। फिर उसके बाद दूसरा है आप सभी के सामने, जीवाणु डैश ताप पर वृद्धि करते हैं जिसे खतरे का क्षेत्र कहते हैं। तो जो हमारे जीवाणु हैं वो कितने ताप पर वृद्धि करते हैं और उसको हम क्या कहते हैं, खतरे का क्षेत्र कहते हैं। तो ऑप्शन है आप सभी के पास, पहला है 10 से 60 डिग्री सेल्सियस के बीच में, दूसरा है 5 से 65 डिग्री सेल्सियस के बीच में, तीसरा है 5 से 60 डिग्री सेल्सियस के बीच में और चौथा है आपका 10 से 65 डिग्री सेल्सियस के बीच में। तो जो हमारे जीवाणु होते हैं वो 5 से लेके 60 डिग्री सेल्सियस के बीच में उस बीज के ताप में वो क्या करते हैं, वो वृद्धि करते हैं। इसलिए ऑप्शन नंबर आपका सी वाला करेक्ट है, यानी कि ग, ठीक है। और इसे हम खतरे का क्षेत्र भी बोलते हैं। फिर उसके बाद है अत्यधिक जोखिम वाले खाद्य जो प्रोटीन के अच्छे स्रोत हैं डैश और डैश कहलाते हैं। अब जो प्रोटीन के अच्छे स्रोत है, ये अथवा वाला क्वेश्चन है आपका, ये थर्ड नहीं है, यानी कि अथवा वाला है। आ, तो मैं इसे भी करा रही हूँ। तो जो खाद्य पदार्थ क्या है, अधिक जोखिम वाले हैं, साथ ही साथ उनसे जो प्रोटीन है वो अच्छी मात्रा में हमें मिल जाता है, वो प्रोटीन का अच्छा स्रोत है, क्या कहलाते हैं। तो अधिक खतरे वाले और साथ ही साथ प्रोटीन के अच्छे स्रोत वो क्या होंगे, वो हमारे होंगे मछली और मांस। जो मांस होता है यानी कि मीट और फिश होती है, उन दोनों से ही हमें प्रोटीन जो है वो सबसे ज़्यादा मिलता है इन चार ऑप्शंस में से, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। फिर देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने, इनमें से कौन सा तरीका खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाने के लिए होना चाहिए। तो ये चार ऑप्शन है और इनमें से हमें पूछा है कि इनमें से कौन सा तरीका जो है वो खाद्य पदार्थ को बचाने के लिए अपनाया जाना चाहिए, यानी कि एक सजेशन पूछा है हमसे, लेकिन वो सजेशन जो है वो ठीक होना चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर ए है आप सभी के सामने, यानी कि क है नमक को खाद्य पदार्थ से हटाना, दूसरा है खाद्य पदार्थ में पानी मिलाना, तीसरा है खाद्य पदार्थ में से नमी हटाना एवं चौथा है ऑक्सीजन की उपलब्धता होना। तो जो नमक खाद्य पदार्थ से अगर हम नमक हटा देंगे तो भी वो खराब हो जाएगा जल्दी, और अगर उसमें पानी मिला देंगे तो तो बिल्कुल ही खराब होगा। और अगर उसमें ऑक्सीजन की उपलब्धता है यानी कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस प्रेजेंस है उसमें, तो क्या होगा, जीवाणु की वृद्धि का खतरा हो जाएगा। इसलिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है आपका, ग वाला, जो खाद्य पदार्थ है उसमें से हमें नमी को हटा देना है। नमी को हटाने का मतलब है कि उसमें बिल्कुल भी गीलापन ना हो, बिल्कुल वो शुष्क हो एकदम, और उससे क्या है, उससे हमारा जो खाद्य पदार्थ है वो अधिक समय तक चलता रहेगा, उसका उपयोग होगा, वो खराब नहीं होगा, ठीक है। इसलिए ऑप्शन नंबर ग आपका करेक्ट है। अब इसके अथवा में एक क्वेश्चन देख लेते हैं जल्दी से। देख लीजिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है अथवा वाला, क्या है, चावल, गेहूं, दाल डैश प्रकार के खाद्य पदार्थ हैं। तो जो हमारा चावल, गेहूं और दाल है वो किस प्रकार के खाद्य पदार्थ होते हैं, वो हमारे होते हैं। हमने अभी ऊपर पढ़ा था कि जो हमें वो दिया था पैराग्राफ, तो आपको जल्दी से जल्दी बताना है इसका करेक्ट आंसर। फटाफट से जाके अपने कमेंट बॉक्स में लिखिए और मेरे को बताइए कि आपका कौन सा आंसर करेक्ट है, फिर मैं आपको आपके कमेंट का रिप्लाई दे दूंगी। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा। अब देखिए इसका करेक्ट आंसर देख लीजिए, इसका करेक्ट आंसर है अविकार्य। अविकार्य मैंने आपको क्या बताए थे, जो खराब नहीं होते, यानी कि उसको हम एक साल के लिए चला सकते हैं। जैसे कि हमारे दाल हो गई, गेहूं हो गया, चावल हो गया, कोई भी अनाज है, उनको हम क्या है, उनको हम एक साल तक चला सकते हैं, वो ख़राब होने वाले खाद्य पदार्थ नहीं है, इसलिए उसको हम क्या बोलते हैं, अभिकार्य बोलते हैं। आप सभी को ये तीनों चीज़ें बहुत ज़रूरी है याद रखना, ये एग्ज़ाम में आपसे पूछी जा सकती है, चाहे फिर वो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन के तौर पर पूछी जाए या खाली एमसीक्यू के तौर पर पूछी जाए, लेकिन पूछी जा सकती है। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है आपको ये याद रखना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में जब भी हम नेक्स्ट सेशन करेंगे आपका। तब तक के लिए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब अगर न्यू स्टूडेंट हैं तो, और बेल आइकन को कर दीजिए प्रेस। साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स में इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना और लाइक तो ज़रूर करना है। तो मैं चलती हूँ, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए। Thank you.